Hello friends and welcome back to my channel. आप सभी के रिक्वेस्ट पे लेके आई हूँ घर पे mozzarella cheese बनाने की एक बढ़िया सी रेसिपी, वो भी पूरे tips & tricks के साथ, बिना कोई प्रिजर्वेटिव, बिना कोई टैबलेट। आज घर पे बनने वाला है mozzarella cheese, वो भी मिनटों में। सेम वैसा ही स्ट्रेच और वैसा ही स्वाद मिलेगा जैसे मार्केट में मिलता है। तो पसंद आए वीडियो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। चलिए लेट्स स्टार्ट। चलिए फ्रेंड्स, घर पे mozzarella cheese बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने अमूल का ये बफेलो मिल्क लिया है फ्रेंड्स, फुल क्रीम दूध है ये। तो अगर आपको इस तरह का अमूल का पैकेट नहीं मिल रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, डेयरी में से फुल क्रीम दूध ले सकते हैं, भैंस का दूध लीजिएगा, इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा मिलता है। साथ ही में फ्रेंड्स हमें कुछ और इंग्रेडिएंट की ज़रूरत है, जैसे कि नमक, एक चम्मच ही हमें नमक लगेगा फ्रेंड्स, ईजिली हमारे घर पे होता है। और हमें चाहिए होंगे दो बर्तन। तो एक में हम ठंडा पानी बर्फ़ वाला रखेंगे और एक में हम गर्म पानी रखेंगे। तो दो बर्तन हमें चाहिए इसके लिए। और हमें लगेगा फ्रेंड्स इस दूध को फाड़ने में, इसमें से चीज़ निकालने के लिए हमें चाहिए होगा विनेगर। जी हाँ फ्रेंड्स, तो मैं टेबल स्पून का यहाँ माप ले रही हूँ। तो मैं यहाँ पाँच टेबल स्पून वाइट विनेगर ले लूँगी। विनेगर से ही हम दूध फाड़ेंगे फ्रेंड्स, बिल्कुल भी लेमन का यूज़ नहीं करिएगा, इससे अच्छा रिजल्ट मिलता है फ्रेंड्स विनेगर से। तो अभी फ़िलहाल मैंने पाँच टेबलस्पून विनेगर ले लिया है, सफ़ेद सिरका जिसे बोलते हैं। और लगेगा तो हम और भी ले लेंगे। तो पाँच टेबलस्पून आप इस तरह से निकाल के रखें। और चलिए अब सबसे पहले मैं एक बोल में गर्म पानी ले लेती हूँ इसे बनाने के लिए। तो इसे थोड़ा साइड में रख लेती हूँ। आपको ये जो प्रिपरेशन है ये पहले ही करके रखना है, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी निकल के आता है फ्रेंड्स और इंस्टेंट ये बन जाता है। तो इस सारी प्रिपरेशन आप पहले ही करके रखिएगा। तो देखिए काफ़ी गर्म पानी है, जब तक हम दूध में दूध को फाड़ेंगे, चीज़ निकालेंगे, तब तक ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा। और दूसरे बर्तन में हम ठंडा पानी ले लेंगे। तो यहाँ देखिए एक बर्तन में मैंने दो चम्मच पानी ले लिया है और इसमें अब दूध डालेंगे ताकि दूध नीचे तले में लगे नहीं। और दूध को मैंने डाल दिया है और लो फ्लेम पे अब हमें इसे गरम करना है और गरम उतना ही करना है जितना कि हम इसे टच कर पाए। चलिए आगे बता देती हूँ। और इसको आपको मिलाते जाना है। ऐसा क्यों करना है? क्योंकि नीचे से गरम होता है तो हमें लगता है कि ऊपर तो ठंडा ही है, इसलिए आपको इसको मिलाते जाना है ताकि इवनली दूध हमारा गर्म हो। तो कंटिन्यूसली इसे स्टेयर करते जाएंगे। तो अब मुझे देखिए मैं आराम से ये बर्तन को पकड़ पा रही हूँ और उंगली डाल रही हूँ, तो मुझे हल्का सा गरम, कोसा कोसा गरम लग रहा है। तो इसी टाइम पे मैं गैस को ऑफ कर लूँगी। गैस को ऑफ करने के बाद ही आपको विनेगर डालना है। तो देखिए ये जो विनेगर हमने निकाल के रखा था वो डालेंगे और इस तरह से गोल गोल आप लैडल को घुमाते जाइए। ये देखिए और थोड़ा थोड़ा करके ही विनेगर डालना है। स्टेप बाय स्टेप आप देखिए, बिल्कुल भी वीडियो स्किप नहीं करिएगा फ्रेंड्स। अभी तक पसंद आ रही है वीडियो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, वो भी घंटी के साथ, ये बिल्कुल भी फ्री है। तो देखिए अब मैंने और विनेगर डाल दिया तो सारा विनेगर इसमें डल गया है फ्रेंड्स। गैस ऑफ है, मैं फिर से आपको बता रही हूँ। और ये देखिए थोड़ा कर्डल होने लग गया है फ्रेंड्स, बट मुझे लग रहा है थोड़ा सा विनेगर और चाहिए, तो मैं यहाँ क्या करूँगी, वन टेबलस्पून और विनेगर ऐड कर लेती हूँ। तो ये देखिए अब मुझे लग रहा है हो जाएगा क्योंकि फटने ही लग गया है। ये देखिए तो फ्रेंड्स इसे कंटिन्यूसली आपको स्टर करते जाना है। वीडियो स्पेशली मैंने यहाँ स्लो रखी है ताकि आप आराम से इसे समझ सको ये स्टेप को। ये देखिए तो छः टेबलस्पून हमने यहाँ विनेगर का यूज़ किया है और कंटिन्यूसली इसे चलाते जाएंगे तो ये देखिए हमारा चीज़ निकल के रेडी है। ये आपके सामने है, पानी अलग हो चुका है और चीज़ हमें मिल चुका है fresh mozzarella cheese homemade, बिना प्रिजर्वेटिव, बिना कोई टैबलेट के, है ना, बहुत ही बढ़िया। तो देखिए फ्रेंड्स ये देखिए इसे इकट्ठा कर लेते हैं, सारे चीज़ को एक साइड कर लेते हैं। तो ये देखिए चीज़ बन के रेडी है। चलिए अब मैं हाथ डाल के इसको चीज़ का एक बॉल बना लेती हूँ। तो देखिए आप समझ सकते हैं मैंने हाथ डाल दिया है, इसका मतलब कि ये कितना गर्म होगा। तो आप आराम से इसको छू सकते हैं, उतना गर्म है फ्रेंड्स ये, तो उतना ही आपको लुक वार्म मिल्क करना है जब भी आप मिल्क को फाड़े और चीज़ बनाएं। तो इन टिप्स का आपको याद रखना है। अब मैं यहाँ इसका बॉल बना लूँगी, सारे चीज़ को इकट्ठा कर लेंगे। और ये देखिए अभी आपको टेक्सचर देख के लग रहा होगा कैसा है ये, बट आगे जो हम सारे प्रोसीजर करेंगे उससे बहुत ही बढ़िया ये चीज़ बन के आएगा। तो जो भी सारा चीज़ है पानी में वो सब ले लेंगे हम। ये देखिए इस तरह से, और पानी का कलर देखिए कैसा हरा हरा हुआ है। तो ये हमारा चीज़ बन के रेडी है। इसको अच्छी तरह से स्क्वीज़ कर लेंगे और आगे की प्रोसीजर चलिए देखते हैं क्या करना है। तो मैंने यहाँ एक बोल में ठंडा पानी ले रही हूँ फ्रेंड्स, जैसे मैंने आपको पहले भी बोला था ठंडा गर्म ले लेंगे। तो इसमें ठंडा पानी में आपको डायरेक्टली ये चीज़ जो अभी हमने निकाला है तुरंत आपको डाल देना है। साथ ही मैं इसमें बर्फ़ के टुकड़े डालूंगी, यानी कि आपको अच्छा ठंडा पानी इसके लिए चाहिए। अब आपको क्या करना है, जैसे मैं वीडियो में बता रही हूँ, लेना है चीज़, थोड़ा सा स्क्वीज़ करना है, फिर से इसको डालना है पानी में, फिर से निकाल के इसको स्क्वीज़ करना है। इस तरह से आपको दो से तीन बार करना है। अब आप इसको ठंडे पानी में एक मिनट के लिए डिप रहने दें। एक मिनट बाद फ्रेंड्स आपको फिर से चीज़ को निकालना है, इसे इस तरह से स्क्वीज़ करना है, यानी पानी निकाल देना है इसका, और फिर से पानी में डालना है। ये प्रोसीजर आपको पाँच से छः बार करना है फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से डालना है, फिर इसको निचोड़ना है, फिर डालना है, फिर निचोड़ना है, बस ये करते जाना है फ्रेंड्स। जैसे मैं बता रही हूँ इसका टेक्सचर जो ऊपर का है स्मूथ होता जाएगा। गर्म पानी में मैंने एक चम्मच नमक डाल दिया है। अब इसे अच्छी तरह से निचोड़ने के बाद अब हम इसको डालेंगे गर्म पानी में। अब ठंडे पानी का हो गया है काम, अब हम इसे गर्म पानी में करेंगे। गर्म पानी में डालने से इसका जो टेक्सचर है बहुत ही स्मूथ और स्ट्रेची बन जाता है फ्रेंड्स। ये देखिए, तो बिना प्रिजर्वेटिव, बिना वो टैबलेट डाले आज हम बनाने वाले हैं घर पे mozzarella cheese. ये देखिए, ये देखिए इस तरह से अभी दिख रहा है, बट ये स्ट्रेच होने वाला है। आगे पूरा मैं आपको इसको यूज़ करके भी बताऊंगी, तो बने रहिए इस वीडियो में। तो देखिए पानी भी ऐसा गर्म है कि हाँ मैं हाथ डाल पा रही हूँ, आप देख सकते हैं। इस तरह से आप डालिए, इसको निचोड़िए। तो यहाँ पे भी आपको ये छः सात बार करना है। तो इस तरह से करने से इसका जो सरफेस है ना स्मूथ होता जाएगा। तो आपको डालना है फिर निचोड़ना है। बट अगर आपको गर्म लग रहा है तो आप इस तरह से कलचा लेके इसको अंदर डिप कर सकते हैं और निचोड़ सकते हैं इस तरह से, या मेरी तरह जैसे मैं कर रही हूँ उस तरह से हाथों से भी कर सकते हैं। ये देखिए धीरे धीरे ये सॉफ्ट होने लग गया है फ्रेंड्स। ये देखिए आपको देखने से ही पता चल रहा होगा पहले कैसा दिख रहा था और अब कितना स्मूथ सा दिखने लग गया है और एकदम सॉफ्ट हो गया है फ्रेंड्स गर्म पानी में डालने की वजह से। ये देख सकते हैं आप। तो ये जो स्टेप्स है ये आपको करना है फ्रेंड्स, जब तक कि ये अच्छी तरह से ऊपर स्मूथ ना हो जाए तब तक आपको ये स्टेप करना है। तो इस तरह से पानी में डालिए और निकाल के इसको निचोड़ लीजिए। तो अब फाइनली मैं इसे निचोड़ रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो चुका है। तो आपको जो शेप देना है वो शेप आप दे सकते हैं चीज़ को, और फिर आपको इसको पैक करना है। तो अभी आपको क्या करना है, लास्ट में अच्छी तरह से इसे निचोड़ देना है। जितना आप निचोड़ सकते हैं, दम लगा सकते हैं उतना लगा लीजिए, क्योंकि हम हाथों से कर रहे हैं और वैसे अगर जो मार्केट में मिलता है वो तो मशीन से करते हैं। तो अगर इसमें मॉइस्चर होगा तो फिर ये जल्दी ख़राब हो जाएगा, इसलिए इस बात का ज़रूर ध्यान दें, इसको अच्छी तरह से निचोड़ के ही लेना है आपको। चलिए अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स, आपको एक प्लास्टिक रैप लेना है, क्लिंग रैप, और इसमें इसको लपेटना है फ्रेंड्स। ये देखिए कितना स्मूथ और शाइनी बन गया है ये। तो इसमें चीज़ रख दूंगी और इसको मैं कवर कर लूँगी, थोड़ा सा और बड़ा ले लेती हूँ और इसको कट कर लेती हूँ पहले, और बाद में हम रैप करेंगे चीज़ को। ये स्टेप करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि जो चीज़ है वो अपना शेप ले ले और अच्छी तरह से सेट हो। सेट होने के लिए आपको ये स्टेप करना ज़रूरी है। ये देखिए इस तरह से आप इसको रोल कर लें। ये देखिए एकदम टाइट, जितना टाइट हो सके ना उतना टाइट आप करिए। और ये देखिए कितना स्मूथ और शाइनी दिख रहा है ना, एकदम बढ़िया से ये चीज़ बना है। अभी इसे हम दो घंटे के लिए फ्रेंड्स रख देंगे फ्रिज में, फ्रीज़र में नहीं, फ्रीज में आपको रखना है ताकि ये अच्छी तरह से सेट हो जाए। तो चलिए मैं इसे एक बोल में रख के दो घंटे के लिए इसे रेफ्रिजरेटर में रख लेती हूँ और बाद में हम मिलते हैं। दो घंटे हो चुके हैं, चलिए देख लेते हैं चीज़ सेट हुआ कि नहीं। बट इसकी शाइन देखिए एकदम परफेक्टली सेट हुआ है, मुझे तो लग रहा है फ्रेंड्स। चलिए अब इसे खोल के भी चेक कर लेते हैं। तो इसे ओपन कर लेते हैं। ये देखिए, वाह, एकदम परफेक्ट सेट हुआ है फ्रेंड्स। ये देखिए इसको देख के ही पता चल रहा है। ये देखिए क्या शाइन है फ्रेंड्स चीज़ में। चलिए इसे कट भी कर लेते हैं। तो आप इस तरह से स्लाइस करें, इसे ग्रेट करें जैसे चाहे।
वैसे आप इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए देखिए, mozzarella cheese अब घर पे बनाना हुआ आसान। सारे tips & tricks अगर फॉलो करोगे तो perfect mozzarella cheese first time में ही आप घर पे बना पाओगे, है ना। बहुत ही बढ़िया और इजी ये रेसिपी। चलिए चीज़ तो बन चुका है, अब इसे यूज़ कैसे करना है ये भी देख लेते हैं, यानी कि इसका एक डेमो दे देती हूँ। तो यहाँ ब्रेड ले लिया है मैंने, पिज़्ज़ा पे, पास्ता में, जहाँ आपको चीज़ को यूज़ करना है वहाँ आप ये चीज़ यूज़ कर सकते हैं। इसके ऊपर मैं लगा दूँगी पिज़्ज़ा सॉस। इंस्टेंट पिज़्ज़ा सॉस कैसे घर पे बनाते हैं इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे ऑलरेडी है, तो ज़रूर देखिएगा वो वाला वीडियो। दोनों ब्रेड पे मैं पिज़्ज़ा सॉस लगा दूँगी। इस पर आप वेजिटेबल्स वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। तो मैं ये जो चीज़ है इसके पतले पतले स्लाइसेस कर रही हूँ और इसको ब्रेड पे लगा दूँगी। फ्रेंड्स, एक और टिप यहाँ देना चाहती हूँ कि जब भी आप चीज़ को इस तरह से पतले स्लाइस काटना चाहते हैं तो आप क्या करें, आधा घंटा पहले ही फ्रिज में, फ्रीज़र में इसे रख दें ताकि थोड़ा सा हार्ड हो जाए, फिर आप पतले पतले स्लाइसेस इसके आराम से काट सकते हैं। तो देखिए चीज़ लगा दिया है, इसके ऊपर से चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो डाल दूँगी। चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो भी कैसे घर पे बनाते हैं इसका भी वीडियो मेरे चैनल पे ऑलरेडी है, ज़रूर देखिएगा। चलिए अब इसे टोस्ट कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पैन पे ही कर रही हूँ, आप चाहे तो ओवन का यूज़ भी कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो इसको पैन में रख दूँगी और तीन से चार मिनट के लिए इसे कवर करके हम होने देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, तीन से चार मिनट में ये आपको लगेगा कि चीज़ मेल्ट नहीं हुई है, बट चीज़ मेल्ट हो जाती है फ्रेंड्स। यही डिफरेंस है होममेड और मार्केट वाला चीज़ में, बट स्ट्रेच आपको वही मिलेगा। ये देखिए, यही तो चाहिए, यही तो सभी को पसंद आता है। स्ट्रेच आना चाहिए, जब पिज़्ज़ा खाते हैं, बर्गर खाते हैं तो ऐसे स्ट्रेच आता है, यही तो सभी को बहुत पसंद आता है, है ना। तो स्ट्रेच आपको मिलेगा, बस आपको ये नहीं पता चलेगा कि ये मेल्ट हुआ है या नहीं। तो तीन से चार मिनट के लिए अगर आप रखेंगे तो ये डेफिनेटली मेल्ट हो जाएगा। और ये देखिए, इस तरह से मैं आपको करके भी बता रही हूँ। ये देखिए क्या स्ट्रेच है, ये देख सकते हैं आप, आपके सामने रिजल्ट है फ्रेंड्स। बहुत ही बढ़िया ये चीज़ बनता है और घर की बनाई हुई क्या बात है। प्रिजर्वेटिव टैबलेट के बिना अगर घर पे mozzarella cheese बनता है, स्ट्रेच के लिए ही तो हम mozzarella cheese यूज़ करते हैं, तो क्यों ना घर पे ही बनाएँ और यूज़ करें। और ये जो चीज़ है फ्रेंड्स, इसको आप एयर टाइट कंटेनर में भर के फ्रीज़र में रख सकते हैं, महीना तक कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर फ्रिज में रखते हैं तो हफ्ते भर में इसे कंज्यूम कर लीजिए। कैसी लगी आपको ये चीज़ की रेसिपी ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। लाइक भी कीजिए, पसंद आए तो दूसरों को भी शेयर करिए फ्रेंड्स, और सब्सक्राइब कीजिए घंटी के साथ। Till then take care, bye bye.